हेलो दोस्तों, मैं हूँ इस चैनल का होस्ट और आपका दोस्त अयान। आ गया हूँ फिर से नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके। बहुत सारे लोगों का कमेंट और मैसेज आ रहा था कि सर immune app login नहीं हो रहा है और सोलंकी ऐप लॉगिन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ आप सब लोगों को कि mobile kuwait id अगर आपका ग्रीन है और वो लॉगिन है तो immune app का ज़रूरत नहीं है। फिर भी अगर आप चाहते हो कि आपका immune app भी लॉगिन हो और आपका सोलंकी ऐप भी लॉगिन हो, तो इस वीडियो में आपको जितना भी प्रॉब्लम है ये सारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा सोलंकी ऐप का और immune app. ओके, तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आपको immune app में कोई भी किसी भी टाइप का एरर है या सोलंकी ऐप पे एरर है तो आप 151 पे कॉल करो और अपना सिविल आईडी नंबर बताइए। तो 151 जो है वो एक हेल्पलाइन नंबर है जो kuwait की तरफ से हमें प्रोवाइड किया गया है। कई लोग गलती क्या कर रहे हैं ना कि वो इंडिया से ही या फिर किसी और देश से ही 151 पे कॉल कर रहे हैं। तो मैं उन सब लोगों को बता दूं कि आप इंडिया या किसी दूसरे देश से अगर आप कॉल करोगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपका जो प्रॉब्लम है वो ख़त्म नहीं होगा। आपको 151 आपका जो भी इन, ए, kuwait में आपका दोस्त या फिर कोई भी आपका कलीग रहता है तो आप उससे कॉल करवा सकते हो 151 पे। फिर 151 पे जैसे आप कॉल करोगे तो आपका, अ, सिविल आईडी नंबर और अगर आप सोलंकी ऐप के रिगार्डिंग कॉल करते हो तो आपका पूछेगा कि आपने कौन सा नंबर यूज़ किया था जब पहली बार आपने सोलंकी ऐप लॉगिन किया था, तो वो नंबर पूछेगा। फिर उसके बाद जो आपका नया नंबर जो अभी अवेलेबल होगा उस नंबर से आपको वो कन्वर्ट कर देगा, फिर आपका सोलंकी ऐप लॉगिन हो जाएगा। immune app में भी सेम इशू है, तो immune app भी सेम चीज़ पूछ के वो रिजॉल्व हो जाएगा। आपका जो भी प्रॉब्लम है इम्यून और सोलंकी का दोनों ख़त्म हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आप लोगों का बहुत हेल्प मिलेगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर। आपकी छोटी सी हेल्प से किसी का भी मदद हो सकता है, तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मैं मिलता हूं फिर से एक नई और इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। मैं हूं अयान और आप देख रहे हैं Kuwait job update. Thank you.